हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम चार ऐसे Altcoins के बारे में जो इस सीज़न में, इस बुल सीज़न में आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर होनी चाहिए। पूरी वीडियो आप एंड तक देखना। सबसे पहले मार्केट कैप के बारे में बता रहा हूँ, जो क्रिप्टो की ओवरऑल मार्केट कैप है वो टू परसेंट से आज बढ़ चुकी है और 1.17 ट्रिलियन डॉलर के आसपास पहुँच चुकी है। हम कोशिश करेंगे कि यहाँ से एटलीस्ट थ्री एक्स तो हो ये, यानी कि थ्री ट्रिलियन डॉलर के आसपास हो, जो कि पिछले टाइम भी हुआ था टू पॉइंट कुछ ट्रिलियन पहुंची थी और हम इस बार उम्मीद करेंगे कि थोड़ा सा और आगे हो। तो फर्स्ट कॉइन है हमारी लिस्ट का, वो है D Y D X. D Y D X के बारे में आप लोगों ने ऑलरेडी बहुत बार सुना होगा मेरे ही चैनल पे, नहीं सुना तो मैं आज आपको बता देता हूँ। डी वाई डी एक्स एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। और यहाँ पे जितने मतलब आपने इससे डी वाई डी एक्स के अलावा और बड़े बड़े डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस के बारे में सुना होगा, चाहे पैनकेक स्वैप की बात करें, चाहे हम यूनिस्वैप के बारे में बात करें, तो उसी कैटेगरी में डी वाई डी एक्स भी है। और बहुत बहुत मतलब पिछले टाइम से अगर मैं किसी डी वाई किसी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज की बात करूँ तो परफॉर्मेंस के मामले में जो हमारा डी वाई डी एक्स है, इसने अच्छा खासा रिटर्न दिया है। मतलब फ्लक्चुएशन भी मार्केट में ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा पंप डंप इसमें हमको देखने को मिला। और अभी जो आपको दिख रहा होगा 2.6 डॉलर के आसपास ये चल रहा होगा। और इसका एक एयर ड्रॉप भी आया था, वो भी मैंने अपने चैनल पे कवर करा था डी वाई डी एक्स का, और उस एयर ड्रॉप में लगभग पंद्रह हज़ार डॉलर का ये एयर ड्रॉप मिला था। तो अब हम यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं तो ऑल टाइम हाई से काफ़ी नीचे है अभी, कम से कम टू थ्री एक्स का आपको यहाँ से प्रॉफिट बन सकता है। आप किसी मतलब बहुत बड़े बड़े मेजर एक्सचेंजेस पे तो आपको मिल ही जाएगा, Binance, ओ के एक्स, इस पे सब पे मिल जाएगा। और वरना तो आप इनके खुद के एक्सचेंज पे भी यहाँ पे इसको परचेस कर सकते हैं। और इसकी टीम बहुत अच्छा काम कर रही है, डेवलपमेंट में काफ़ी इनके काम चल रहा है। और हमारा दूसरा प्रोजेक्ट है X R P. X R P के बारे में आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं। और एक्स आर पी का जो सबसे बड़ा सीन चल रहा है यहाँ पर वो है इसका लॉ सूट। और लॉ सूट में अभी जो चीज़ें दिखती ही दिखाई हमको दे रही हैं उससे ये पता लग रहा है कि लॉ सूट एक्स आर पी के फेवर में ही आने वाला है। और ये अपने ऑल टाइम हाई से बहुत नीचे, यानी अगर अब, अभी के प्राइस से अगर मैं दिखाऊं तो ऑलमोस्ट आपको nine to ten, nine X to eight X का प्रॉफिट यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। अगर एक्स आर पी की पॉपुलैरिटी के बारे में मैं बताऊं तो सबसे पहले इसकी फंक्शनैलिटी तो मतलब है ही ज़बरदस्त, और बाकी जो लेजर्स हैं उनसे। इसके अलावा यहाँ पे 2.6 मिलियन फॉलोअर्स हैं रिपल के। तो जब ये लॉ सूट पूरा कम्प्लीटली इनके फेवर में आ जाएगा तो आपको दिखेगा कि एक्स आर पी अच्छा खासा रिटर्न आपको यहाँ से देगा। पिछले एक हफ्ते के अंदर अंदर ही इसने बहुत अच्छा रिटर्न दिया, अभी 20-30% के आसपास पंप हुआ है पिछले ही हफ्ते। एक हफ्ते में आपको दिख रहा होगा यहाँ से 37 सेंट से 45 सेंट तक ये आया था और लगभग 50 सेंट के आसपास ये पहुंचा था। तो एक्स आर पी को आप बिल्कुल इंक्लूड कर सकते हैं और ये फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है। इनमें आपको ऐसा रिस्क नहीं लगेगा कि आपने अगर थोड़ा बहुत अमाउंट डाला या फिर ज़्यादा अमाउंट डाला तो कल ही ये डंप हो गया, पंप हो गया, लेके भाग गया या फिर प्रोजेक्ट क्रैश हो गया, ऐसा कुछ यहाँ पे होने वाला नहीं है। टू पॉइंट सिक्स मिलियन जिस प्रोजेक्ट के फॉलोअर्स हैं। और तीसरा जो प्रोजेक्ट है इसी लिस्ट में वो है आर्बिट्रम। आर्बिट्रम के बारे में हम अपने चैनल पे ऑलरेडी कई बार कवर कर चुके हैं, बट अभी ये प्रोजेक्ट लॉन्च हो गया है, बट अभी प्राइस चल रहे हैं वन पॉइंट फोर डॉलर के आसपास। यानी कि यहाँ पे जिस जिसको एयर ड्रॉप में मिला होगा, और एयर ड्रॉप भी अगर आपको मिला है तो नीचे कमेंट करके बताइए। एटलीस्ट बंदों को 1500 डॉलर से लेके 5000 10000 डॉलर तक का भी यहाँ पर एयर ड्रॉप मिला है। वो डिपेंड कर रहा होगा कि आपने आर्बिट्रम पे कितनी सारी जो इनके जो बहुत सारे डैप्स थे उन पे आप लोगों ने ट्रांजेक्शन करी होगी, नेटवर्क को यूज़ करा होगा, तो वो सारी चीज़ें हमको जिस जिसने जितना जितना वो टास्क कंप्लीट करे होंगे उतना उसको एयर ड्रॉप मिलेगा। अब ये इथीरियम का स्केलिंग सॉल्यूशन है और इथीरियम का स्केलिंग सॉल्यूशन का मतलब समझो आपकी इथीरियम की फंक्शनैलिटी को कितना ज़्यादा बढ़ा देगा और यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन्स है वो भी फास्ट होगी और यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो गैस फीस है वो भी रिड्यूस होने वाली है। तो आर्बिट्रम का ऑलरेडी बहुत मार्केट में हल्ला चल रहा है इस टाइम पे, थोड़ा सा प्राइस मतलब अभी तो लॉन्च ही हुआ है, एक डॉलर के आसपास चल रहे हैं। तो मैं आपसे आ, मैं बोल कहना चाहूँगा कि आप थोड़ा सा इसका नीचे आने का वेट कर सकते हैं, एक डॉलर से एक डॉलर बीस सेंट या एक डॉलर तक भी आप आने का वेट कर सकते हैं। उसके बाद आप इसमें जो है एंटर हो सकते हैं। सारे बड़े एक्सचेंजेस पे लिस्ट हो चुका है और, और आने वाले टाइम पे भी बहुत सारे एक्सचेंजेस पे ये लिस्ट होने वाला है। टेक्नोलॉजी जो है इसके पीछे वो बहुत ही ज़बरदस्त है। ऑप्टिमिस्टिक रोलअप्स इसको बोलते हैं, जो फिर जो कि स्पीड को, स्केलेबिलिटी को और कॉस्ट एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए यूज़ करा जाएगा इथीरियम को। इथीरियम का ऑलरेडी इतना बड़ा नेटवर्क है, बस उसको थोड़ा सा आ, मतलब ये एक तरीके से उसको फिल्टर करेंगे, उन पे जो इथीरियम में कमी है उस चीज़ों को फिल्टर करेंगे। तो ये एक बहुत मतलब जो फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है और आपको इसी टाइप के प्रोजेक्ट में यहाँ पे ध्यान देना है। और जो हमारा चौथा प्रोजेक्ट है वो है पॉलीगन मैटिक। अभी पॉलीगन मैटिक में बहुत बड़ी जो रैली है वो हमको देखने को नहीं मिली है। अब पॉलीगन मैटिक को मैं आपको एक मतलब आ, किस तरीके से मैं आपको बताऊं कि एक सोता हुआ, जैसे जो बोलते हैं ना सोता हुआ शेर है फिर उठेगा, ये सोता हुआ ही एक प्रोजेक्ट है। अंदर इसके बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट चल रही है जो इसके प्राइस को अभी जस्टिफाई नहीं करता। अभी जो भी प्राइस है, मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम पर अगर कोई भी प्रोजेक्ट बड़ा तगड़ा परफॉर्म करने वाला है तो वो पॉलीगन मैटिक ज़रूर होगा। जिस हिसाब से कम्युनिटी को बिल्ड कर रहे हैं, जिस हिसाब से ये पूरे वर्ल्ड के कोने कोने में पहुंच चुके हैं, जिस हिसाब से ये अपने टेक्नोलॉजी को बढ़ा रहे हैं, उसके अंदर भी बहुत सारी इंप्रूवमेंट कर रहे हैं, इनोवेशंस कर रहे हैं, ग्रांट्स दे रहे हैं, मतलब वो सारी चीज़ें काबिल तारीफ़ है। आप लोग इसकी वेब पॉलीगन डॉट टेक्नोलॉजी पे जाके बस थोड़ा सा आपको यहाँ से रिसर्च करेंगे तो आपको पता लगेगा कि ये प्रोजेक्ट देखते ही देखते कितना बड़ा हो चुका है। तो दोस्तों ये इस टाइप के प्रोजेक्ट्स में आपको इन्वेस्ट करना है और अभी मार्केट डाउन है, थोड़ा बहुत आप लोग अपने अकॉर्डिंग जितना भी है चाहे तो ऐसा भी कर सकते हैं, चाहे तो आप धीरे धीरे इसमें दो चार पाँच बार में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो आपके ऊपर रहेगा। उसके ऊपर भी मैंने कई बार वीडियोस बना चुका हूँ। और अगर आपको इस टाइप की और वीडियोस देखनी है और कॉइन्स आप फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कॉइन या फिर थोड़े रिस्कियर कॉइन भी जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बताइए। मेरी लास्ट वीडियो नहीं देखी तो स्क्रीन पर आ रही है, देख लीजिए।